ABPS NEWS.
नमस्कार, ABPS NEWS में आपका स्वागत है। राकेश सिंह जी रायबरेली के हरचंदपुर विधानसभा से विधायक हैं और कांग्रेस पार्टी से ताल्लुक रखते हैं। आज बात करेंगे कि विधायक जी गांव में किस चीज़ की कमी है, आखिर इसकी वजह क्या है। विधायक जी, आपका स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। आज आज़ादी को 70 वर्ष हो चुके हैं, लेकिन गांव की स्थिति आज भी सुधरने का नाम नहीं ले रही है। गांव को सुधारने के वादे तो सभी ने किए, लेकिन गांव के माहौल में भी सुधार नहीं आ पाया और गांव की स्थिति भी आज वही है।
देखिए, गांव में जब कोई भी जनप्रतिनिधि जाएगा और प्रैक्टिकली अपनी आंख से वो देखेगा कि गांव में क्या क्या कमियां हैं और उन पर वो सीरियस होकर के सक्षम अधिकारियों से बात करेगा, सक्षम मंत्रियों से बात करेगा जो वहाँ की स्थिति ठीक कर सकते हैं, और जो जो कमियां होंगी उस पर सरकार सरकार संज्ञान लेगी, तभी कमियां दूर होंगी। जैसे इस समय वर्तमान में जो खुला जानवर जो घूम रहे हैं चारों तरफ, इससे किसानों को बहुत नुकसान हो रहा है। मेरा इस पर सुझाव है सरकार का कि अगर इसकी जिम्मेदारी विधायकों को ही दे दिया जाए, जैसे उनकी विधायक निधि मिलती है विधायकों को, उसी से अगर उनको आ, कह दिया जाए कि अपने गौशाला बनवाएं और उसी से अपना उनको चारा पानी की व्यवस्था करें, लेकिन किसानों को जब जो फसल चरी जा रही है उसको बचाया जाए उससे। तो अगर विधायक, जो विधायक इसको बचा ले जाएगा और ठीक से गायों को, बैलों को जो है पकड़ करके गौशाला में बंद करके उनको चारा पानी की व्यवस्था कराएगा, वो तो परमानेंट विधायक रहेगा। और अगर जो आदमी इस पैसे को भी खाएगा वो विधायक अपने आप स्वतः समाप्त हो जाएगा, उसका कोई कुछ होने वाला नहीं। फिर जब भी कब कब बुराई आएगी तो विधायक की आएगी, सरकार का उसमें हस्तक्षेप नहीं रहेगा फिर। लेकिन ये जिम्मेदारी मेरा सुझाव है कि सरकार को देना चाहिए विधायकों के ऊपर। दूसरी बात, जैसे गांव में, शहरों में लोग फागिंग कराते हैं मच्छरों के प्रकोप से बचाने के लिए, उसी प्रकार गांव में पचासी परसेंट आबादी के लोग रहते हैं और पंद्रह परसेंट शहर में रहते हैं। सरकार को समझना चाहिए कि पैंतीस पचासी परसेंट लोगों की आवश्यकता ज़्यादा है कि उनको पंद्रह परसेंट की आवश्यकता है। फागिंग कराने का काम शहरों के बजाय गांव में होना चाहिए। गांव में ना तो इतने अच्छे डॉक्टर होते हैं, ना तो इतने अच्छे अस्पताल होते हैं, ना तो पैसा होता है इतना कि अगर कोई बीमारी हो जाए तो लोग अपना जांच करा करके इलाज करा सकें। इसलिए मेरा सुझाव है कि गांव में फागिंग हो। गांव की स्थिति जब ठीक होगी तो जो लोग गांव से भाग करके शहर में आ रहे हैं और शहर में फिर उनका शोषण किया जाता है, गांव में भी आपको लेबर लेना हो तो पाँच सौ रुपये में नहीं मिलेगा रोज, और शहर में आपको लेना हो तो यहाँ दो सौ रुपये मिल जाएगी। इसलिए कि गाँव के लोग भग कर आते हैं बेचारे कि चलो शहर में नौकरी किया जाए, और शहर में इतने ज़्यादा लोग हो जाते हैं कि यहाँ कोई उनको काम दे नहीं पाता। तो इसलिए अगर गाँव हो अगर ठीक कर दिया जाए तो जो वहाँ से गाँव से लोग भाग के शहर की तरफ आते हैं वो बंद हो जाएगा और गाँव में ही लोगों को रोजगार मिलना शुरू हो जाएगा। गाँव में बिजली, पानी, सड़क की व्यवस्था ठीक हो जाएगी तो लोग भागेंगे नहीं वहाँ से, अपनी खेती करेंगे। तमाम सुविधाएं ऐसी हैं जो गांव में बिजनेस करेंगे, खेती करेंगे, कुछ भी करेंगे। लेकिन मेरा सुझाव यही है कि गांव में विकास करने की आवश्यकता है।
विधायक जी, बहुत से ऐसे गांव में हम लोग गए जहां पे 10-10, 15-15 वर्षों से अस्पताल तो बना हुआ है लेकिन वहां डॉक्टर नहीं पहुंच पाए। क्या डॉक्टर गांव नहीं जाना चाहते या सरकारें इस चीज़ पर ध्यान नहीं देती?
हमने बताया ना कि गांव में उनको अगर वो सुविधा मुहैया कराई जाए जो शहर में मिलती है तो गांव में रुकना शुरू कर देंगे। लेकिन अगर उनको बच्चों को पढ़ाना है डॉक्टर को, तो शहर में ही पढ़ाना चाहते हैं अपने बच्चों, क्योंकि वैसे स्कूल नहीं है। तो मूलभूत सुविधाएं जो गांव में लोग रहते हैं उनको नहीं मिल पा रही। वो जानते हैं कि गांव का इनका जो रहने वाला आदमी है ना तो उसको अच्छा इलाज यहाँ मिल पा रहा है, ना तो अच्छी शिक्षा मिल पा रही है, ना तो अच्छा पानी पीने को मिल पा रहा है, ना तो खाने को अच्छा मिल पा रहा है, तो कैसे गांव में रहेगा? तो डॉक्टर कहाँ रह सकता है जब पढ़ा लिखा होता है? जब बिना पढ़े लिखे लोग भगे आ रहे हैं गांव से शहर को, तो पढ़ा लिखा आदमी कहाँ से रहेगा फिर?
जैसे प्राथमिक विद्यालय हैं, जूनियर हाई स्कूल हैं, काफ़ी संख्या में उत्तर प्रदेश में है। उनसठ हज़ार एक सौ तिरसठ जो ग्राम पंचायतें हैं उनमें सभी ये चीज़ें सरकार की तरफ से दी गई हैं। बहुत सारे स्कूल ऐसे हैं जो बिना टीचर के चल रहे हैं, कहीं कहीं तो खाली शिक्षा मित्र ही हैं।
अब जैसे आपने स्कूलों की बात कही, इसमें कोई दो मत नहीं है कि स्कूल बहुत हैं पूरे प्रदेश में, और सभी स्कूलों में जितना पैसा खर्च होता है उससे कम पैसे में अगर किसी क्षेत्र में दस स्कूल हैं तो पांच स्कूल चालू किए जाएं और पूरी सुविधा उनकी उतना उतना पैसा पांच स्कूलों को बना करके स्मार्ट स्कूल के रूप में डेवलप किया जाए। उतने ही अध्यापक पांच स्कूलों में लगाए जाएं, जिनको बच्चे पढ़ाना होगा अपने साधन से उन पांच विद्यालय में उतनी दूरी पर भेज देंगे। यहाँ पर जो अगर अच्छा स्कूल कोई प्राइवेट खुलता है तो लोग 20 किलोमीटर अपने बच्चों को भेजते हैं, जबकि सरकार का मानक है कि एक किलोमीटर की दूरी और 300 की आबादी में एक प्राथमिक विद्यालय देंगे। तो उससे 300 की आबादी और एक किलोमीटर की बजाय वो 15 किलोमीटर में एक विद्यालय दें, लेकिन स्मार्ट विद्यालय दें। जिनको पढ़ाने का शौक होगा वो 15 किलोमीटर अपने बच्चों को भेजेंगे, लेकिन वो सुविधा दें जो प्राइवेट स्कूलों में मिलती है वो उनको सरकारी विद्यालय में उपलब्ध करानी चाहिए। स्कूल बढ़ाने से, अध्यापक बढ़ाने से कुछ नहीं होगा। अभी तक तो अध्यापक थे और शिक्षा मित्र थे। शिक्षा मित्र पहले पहुंच जाता था, गांव का रहता था, ताला खोल के बैठ जाता था। अध्यापक बारह बजे आते थे। अब शिक्षा मित्र बेचारे अंधेरे में है कि हम काम करें, पता नहीं हमको आगे नौकरी मिले कि नहीं मिलेगी, तो वो भी जाना बंद कर दिए। और जो अध्यापक है वो बारह बजे के बाद पहुंचता है, तो जो पढ़ाई होती रही वो भी खत्म हो गई अब तो।
जैसे तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था बानवे तिरानवे में, उसमें गांव को गणराज्य बनाकर ये कहा गया था कि ये एक गणराज्य के रूप में काम करेंगे। उनतीस अधिकार ग्राम पंचायतों को दिए गए थे। वो अधिकार आज के समय में पंचायतों के पास नहीं है, इसकी वजह क्या?
इसकी वजह है कि ये जो अधिकारी हैं वो जितनी पंचायत विभाग की संस्थाएं हैं उन पर सब पर वो धीरे धीरे अपना अधिकार जमाना चाहते हैं। वो सोचते हैं कि प्रधान का ज़्यादा अधिकार रहेगा तो हमारा नहीं चलेगा, और ग्राम पंचायत सेक्रेटरी जो होता है वो सोचता है कि प्रधान को कोई अधिकार न रहे, सिर्फ दस्तखत कराया जाए। उसी तरह क्षेत्र पंचायत में जितने अधिकार थे वो सब बीडीओ के पास ट्रांसफ़र कर दिए गए, जिला पंचायतों के जितने अधिकार थे अपर मुख्य अधिकारियों को ट्रांसफ़र कर दिए गए। तो धीरे धीरे जैसे मंत्रियों को जो अधिकार थे वो प्रमुख सचिव को ट्रांसफ़र कर दिए गए। तो ये जो सरकार की रणनीति है, अभी वो जो पंचायती राज जो अधिनियम था उसको धीरे धीरे उसमें जियो नए नए जारी करके और उन्होंने सब खंडित कर दिया पूरा, कुछ उसमें बचा नहीं। अब सही बात तो ये है कि अधिकारी ही सब चला रहे हैं पूरा, प्रतिनिधि खाली वो दस्तखत कर देता है, वो भी इसलिए खाली कहीं दस्तखत नहीं बंद हो जाए करना, ये तो मजबूरी है उसकी, लेकिन चला रहे हैं पूरे अधिकारी नीचे से ऊपर तक।
जैसे स्वच्छ भारत अभियान चल रहा है, इसमें सी, सीधे तौर पर लाभार्थी के खाते में पैसा जाता है, बारह हजार कुछ रुपए जो भी जाते हैं, लेकिन वो आदमी अगर शौचालय नहीं बनवाता है तो ग्राम पंचायत में ग्राम प्रधान के खिलाफ सरकार एफआईआर करा रही है। आप इसे उचित मानते हैं?
देखिए, हमारे हिसाब से बारह हजार रुपये में शौचालय नहीं बन पाता। जो बना रहा है, जो मॉडल शौचालय उन्होंने तैयार किया है, अगर इस समय जो मौरंग का रेट है गाँव में, आप उसके हिसाब से बनवाना चाहेंगे तो बारह हजार में कोई शौचालय बनेगा नहीं। अगर बन भी जाएगा तो आदमी उसमें महीने पंद्रह दिन लैट्रिन जाएगा और उसके बाद वो इतना गंदा हो जाएगा कि वो दोबारा नहीं जाया जा सकता। इसलिए कि उसका जो सीवर टैंक बन रहा है इतना छोटा है, पाँच फीट का गहरा खाली वो बन रहा है, पाँच फीट में कितने दिन चलेगा आप मुझे बताओ। दूसरी चीज़, उसमें कोई पानी की टंकी नहीं रखी जिससे उसमें प्रॉपर पानी उसको मिल जाए। लोग बाल्टी में लेकर जाते हैं, किसी के यहाँ बाल्टी नहीं होगी तो मग्घे लेकर चला गया, मग्घा में उसकी सफाई करेगा कि खुद साफ होगा वो, आप मुझे बताइए। तो कम से कम इसकी कास्ट बढ़ा करके इतनी हो कि अगर कोई हैंड पाइप उसके यहाँ हो तो उस हैंड पाइप से जोड़ करके एक 200 लीटर की 500 लीटर की टंकी उसके शौचालय के ऊपर रखी जाए और उससे कम से कम प्रॉपर पानी पूरा उसको मिले, जिससे साफ सफाई भी हो जाए और स्वच्छ रहे वो, तब तो उसका इस्तेमाल होगा। तो कास्ट कम है इसलिए लोग कतराते हैं, पैसा अपने लालच में ट्रांसफ़र तो करा लेते हैं खाते में, और सरकार की प्राथमिकता भी है तो इसलिए पैसा तो चला जाता है, लेकिन अन्य कारणों में खर्च कर देते हैं या तो फिर निकालते ही नहीं। लेकिन जो शौचालय बनना चाहिए वो उस तरह नहीं बन पाता कि उसको आप साल दो साल यूज कर सकें।
तो शौचालय के लिए सरकार को इसकी राशि बढ़ानी चाहिए।
मेरे हिसाब से अगर शौचालय की को उनको स्वच्छ भारत बनाना है तो इसकी राशि बढ़ानी चाहिए, क्योंकि हम लोगों को याद है इससे पहले इंदिरा आवास योजना चली थी, उस समय उसका पैंतीस हज़ार रुपये पैंतालीस हज़ार रुपये रेट था। तो हमारे यहाँ रायबरेली में अनुसरण समिति की बैठक चल रही थी और उस बैठक में मैं भी बैठा था। तो हमारे बड़े भाई साहब एमएलसी हैं दिनेश प्रताप सिंह, उन्होंने आदरणीय सोनिया गांधी जी से कहा कि मैडम पैंतालीस हज़ार रुपये कास्ट कम है, इसको बढ़ा दिया जाए तब बन पाएंगे जो इंदिरा आवास बन रहे हैं। और इसी वजह से कार्रवाई होती है लोगों पर, लोग पैसा तो निकाल लेते हैं लेकिन आवास नहीं बन पाता। सोनिया गांधी के प्रतिनिधि हैं उनके धीरज श्रीवास्तव ओएसडी थे, उन्होंने पीछे धीरज श्रीवास्तव की तरफ देखा और डेढ़ घंटे और समय से उनकी बैठक चली। डेढ़ घंटे में टीवी में आना शुरू हो गया कि पैंतालीस हज़ार से इंदिरा आवास के धनराशि सरकार ने बढ़ा करके पचहत्तर हज़ार कर दी। आप डेढ़ घंटे में भारत सरकार के पूरा जियो चेंज हो गया, पूरे देश में लागू हो गया। पैंतालीस हज़ार से इंदिरा आवास का पैसा पचहत्तर हज़ार कर दिया गया और पचहत्तर हज़ार में आवास उस समय बन जाता था। तो जैसे महंगाई बढ़ती है उसी हिसाब से सरकारों को सोचना चाहिए कि हम अपनी कास्ट भी बढ़ाते रहें तभी बन पाएगा। पहले इंदिरा आवास में यही होता था, तमाम एफ आई आर होती थी, पैसा तो जारी हो जाता था पैंतीस पैंतालीस हज़ार, लेकिन आवास नहीं बन पाता था। कोई एक दीवार बना लिया तो छप्पर रख लिया, छत नहीं डाल पाया। कोई दोनों दीवार बना ली तब भी छत रखा हुआ है, लेकिन स्लेब नहीं पड़ पाती थी, क्योंकि जितने पार्ट में पैसा निकलता था उतने दीवार से ज़्यादा नहीं होता था। लोग मजबूरी में पैसा ले लेते थे, सोचे तो जितना मिल रहा उतने चलो मिल जाए, लेकिन अगर अपने पास नहीं लगाने के लिए होता था तो बन नहीं पाता था। और जब पचहत्तर हज़ार हो गया तो फिर आवास बन के तैयार हो जाता। तो उसी तरह शौचालय का पैसा चला तो जा रहा खाते में, लेकिन अगर ये शौचालय बारह हज़ार से बीस हज़ार कर दें, अभी देखो उनको कहना नहीं पड़ेगा, सब बीस हज़ार में बना के तैयार कर देंगे धड़ाधड़। अब जिनके पास बारह हज़ार जो शौचालय बनाना चाहता है वो सोचता है बारह हज़ार सरकार से ले लो, आठ हज़ार अपने पास से लगा लो, बीस हज़ार में तैयार हो जाता है, तब तो बना लेता है। लेकिन जिसके पास वही बारह हज़ार का सहारा है सरकार की, और उसमें भी वो नहीं बन पाता, पड़ा रह जाता, चाहे एफ I R secretary खिलाफ करा दे, चाहे प्रधान खिलाफ करा दे, चाहे उसके खिलाफ करा दे, कोई फायदा नहीं निकलने वाला इससे।
ऐसा इसका जो जिस तरह से चार साल केंद्र की सरकार को हो गए और दसवां महीना चल रहा है इनकी सरकार को भी, प्रदेश की को, वादे इन्होंने किए थे कि गांव के लोगों को रोजगार देंगे, गांव का विकास करेंगे। रोजगार की बात अगर करी जाए तो अभी प्राइमरी स्कूलों में भर्तियां निकली थी, उसमें लोग सेलेक्ट भी हो गए थे, उसके बाद वो मामला रुक गया। अब वो लोग जीत गए तो ये डबल बेंच में चले गए।
देखिए, सरकार के मामले में हमें कहना ये कि जैसे अभी इनको नौ महीने हुआ है और पाँच साल का कार्यकाल है, पाँच नौ महीने में भी पूरी पाँच साल का मूल्यांकन करना मेरे करना मेरे हिसाब से वो ठीक नहीं होगा, क्योंकि हो सकता है दो साल में बहुत अच्छा काम करना शुरू कर देंगे, तो फिर अगर ये बात फिर ख़राब हो जाएगी, हाँ इन्होंने इनकी इनका वो सही नहीं है। लेकिन अभी हम मूल्यांकन नहीं करेंगे, लेकिन इतना ज़रूर है कि अभी सरकार में जो लोग बैठे हैं, एक तो काफ़ी दिन बाद भाजपा की सरकार आई तो अनुभव की कमी है थोड़ी बहुत, और जब अनुभव इनका हो जाएगा तो हो सकता है कि एक आध दो साल अनुभव में ज़्यादा अच्छा काम कर लें। तो अभी से अगर कह दिया जाए कि नहीं सरकार ठीक नहीं है और काम नहीं सही हो रहा है और कल ज़्यादा अच्छा काम करने लगे तो हमारी बात भी झूठी हो जाएगी। क्योंकि भाजपा मैंने देखा है जहाँ जहाँ रही है वो दो दो तीन तीन जगह इन्होंने दो दो तीन तीन बार पर सरकार बना ली, तो अगर कुछ की होंगी तभी बनाई है। तो इनको वहाँ से इनको अब धीरे धीरे अनुभव गेन करें और दो साल बाद स्टैंड कर जाएं, तब तो हमारी बात भी गड़बड़ा जाएगी मामला। क्योंकि अभी गुजरात में आप देखिए, हम लोग सोच रहे थे कांग्रेस सरकार बन जाएगी, लेकिन चौथी बार फिर बना ले गए।
छत्तीसगढ़ में इनकी तिवारा सरकार बन गई, मध्य प्रदेश में बन गई, तो
लेकिन गुजरात में ज़्यादा अंतर नहीं रहा इस बार।
मैं कह रहा हूं बहुत अच्छा रहा, लेकिन अगर एक वोट से जीतने वाला भी जो प्रमाण पत्र मिलता है उसी को मिलेगा, एक वोट से जीतने वाले को प्रमाण पत्र उसी को मिलेगा ना, एक वोट से हारने वाले को तो मिलेगा नहीं। तो अब जीते तो वो कि नहीं जीते, अगर वो 20 साल रहने के बाद भी 25 साल बाद अगर नहीं हारे तो इसका मतलब कि कुछ लोग तो अभी उनके समर्थक हम हमसे ज्यादा हैं कि नहीं, तभी तो दोबारा सत्ता में आए, चाहे उन्होंने चाहे जातवाद फैलाया हो, चाहे पार्टीवाद किया हो, चाहे हिंदूवाद किया हो, कुछ भी कर करके जो भी किया है, लेकिन अपने मिशन में कामयाब रहे वो। और हमारा मानना है कामयाब होने के बाद ही जो आदमी कामयाब होता है उसी को माना जाता है। तो अभी नौ महीने में इनका मूल्यांकन करना कि इन्होंने अच्छा किया कि गलत किया, ये उचित नहीं। लेकिन जब भी भाजपा सरकार जाएगी उत्तर प्रदेश में, सबसे बड़ी जो कमी हो रही है वो सिर्फ जो इस समय जो किसानों की जो खेती चरी जा रही है, जो खुला जानवर की वजह से, अगर इसका व्यवस्था नहीं की है तो सबसे पहले इनका ये बहुत बड़ा स्टेप होगा जो सरकार के विरोध में जा रहा है। जो
विधायक जी, आपकी तरफ से क्या संदेश होगा गांव की तरक्की के लिए?
हमारी तर, हमारी तरफ से संदेश यही कि अगर वो जितनी सुविधाएं गांव शहर में दे रहे हैं, चाहे जिस विभाग के हिसाब से दे रहे हों, इनको चाहिए जितना नगर पंचायतें अपना बजट खर्च करती हैं, पाँच हजार की आबादी पर एक करोड़ रुपए लगभग नगर पंचायत को जाता है। उसी प्रकार अगर दस हजार की आबादी पर भी एक करोड़ रुपए बजट ग्राम पंचायतों को कर दें तो मेरे ख्याल से गांव में भी मूलभूत सुविधाएं ज़्यादा से ज़्यादा हो जाएंगी और विकास हो जाएगा। और अगर ये इसी तरह ग्राम पंचायतों को गांव समझ करके, कि जैसे चीनी बनती है फैक्ट्रियों में, तो जो नंबर एक एक ग्रेड की चीनी होती है वो दिल्ली जाती है, दूसरे ग्रेड की लखनऊ आती है, और थर्ड ग्रेड की जो सबसे खराब चीनी होती है वो गांव में भेजी जाती है। तो मानसिकता आप देखिए पहले आदमी की, ये मानसिकता है कि गांव में रहने वाला आदमी खराब खाता है।
जी।
ये तो कहो परमात्मा की कृपा है कि हवा और पानी वहां उनको शुद्ध मिल रहा है गांव वालों को, नहीं तो शहर वाले जो है उनको अगर वो भी उनको भेजना हो तो वो भी अच्छी वाली हवा और पानी भी अपने यहाँ रख लें, उनके यहाँ खराब भेजे कि गाँव में रहते हैं उनको खराब हवा और पानी चाहिए। लेकिन ये प्रकृति का नियम है कि शहर में हवा और पानी ठीक नहीं मिलता, लेकिन गांव में दोनों चीज़ अच्छी मिलती है, इसलिए चीनी खराब जाती है तो कोई बहुत फर्क नहीं पड़ता। शुगर शहर वालों को ज़्यादा होता है, गांव वालों को नहीं होता, थर्ड क्लास की चीनी खाने के बाद भी। तो मेरा सुझाव है कि जो नगर पंचायतों को, नगर पालिकाओं को, नगर निगम को सुविधा मिल रही है, जितना पैसा उनके आबादी के हिसाब से दिया जा रहा है, उसी आबादी के हिसाब से, उतनी जनसंख्या के हिसाब से ग्राम पंचायतों को, क्षेत्र पंचायतों को, जिला पंचायतों को ट्रांसफर करना शुरू करें, अपने आप गांव शहर उसी तरह हो जाएंगे बराबर सब।
विधायक जी, आगे आने वाले टाइम के लिए आप ऐसी कोई योजना के लिए अपने विधानसभा में आवाज़ उठाएंगे गांव की तरक्की के लिए, कोई आपकी नज़र में हो?
हमने तमाम क्वेश्चन लगाए हैं विधानसभा में, तमाम हमारे क्षेत्र की रोडें हैं, इंडिया मार्का हैंड पाइप जो है अभी सौ सौ की घोषणा की थी हम लोगों के लगे नहीं है, वो है। कुछ जगह हमारे यहाँ फ्लोराइड युक्त पानी है, वहाँ पर पानी की टंकी जो आर ओ इनपुट होती हैं, उनको लगाने के लिए मैंने क्वेश्चन उठाया विधानसभा में। तमाम ऐसे काम है जिनको मैंने विधानसभा में क्वेश्चन के उस पर तौर पर भेज दिया है। अब आठ तारीख से विधानसभा चलेगी तो उस पर जो जो आएगा प्रश्न हमारा, उस पर बहस हम लोग करेंगे फिर कि भाई ये किया जाए गाँव में, तभी होगा। बिजली, पानी, सड़क ही मूलभूत सुविधाएं हैं और शिक्षा, स्वास्थ्य, बस इतना हो जाए, बस अपने आप ठीक हो जाएगा सब।
एक तरफ जहां भारतीय जनता पार्टी हिंदुत्व की बात करती है और लोगों से हिंदुत्व के नाते हिंदुओं को जोड़ने का काम किया जाता है, तो वहीं रायबरेली से जो विधायक हैं राकेश सिंह जी, इन्होंने गांव के लोगों से जुड़े रहने के लिए क्या-क्या ऐसी चीज़ें शुरू की हैं जिनसे लोग प्रभावित होकर इनको सपोर्ट करते हैं, जानेंगे राकेश जी से।
मैं जब चुनाव लड़ रहा था तो गांव में जब जाता था, लोग मुझे आ, कहते थे कि भैया अब तो चुनाव शुरू हुआ है, अब तो आप लोग आओगे ही हम लोगों के यहाँ। तो मैंने उनसे पूछा कि ऐसा क्यों बोल रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि पाँच साल बीत गया, हमारे यहाँ विधायक आज तक आया ही नहीं। तो मेरे मन में ये बात चल रही थी, जब मैं विधायक बना तो मैंने सोचा कि कैसे किया जाए कि गांव हम लोग रोज पहुंचें। तो मैंने हमारी ग्राम विधानसभा में एक सौ चौंसठ ग्राम पंचायतें कुल हैं कुल हैं और तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं साल में। तो मैंने उनको तीन सौ पैंसठ को एक सौ चौंसठ से भाग दिया, तो बड़ी ग्राम पंचायतों में तीन स्थानों पर और छोटी ग्राम पंचायतों में दो स्थानों पर मैंने सोचा कि अखंड रामायण के पाठ शुरू कराया जाए। और उसमें मैंने संकल्प लिया कि जहां पर अखंड रामायण होगी वहां पर मैं पहुंचूंगा जरूर। तो मैंने अखंड रामायण पहली जनवरी से शुरू कराया और उसमें मैंने एक तीन सौ पैंसठ लोगों का नाम और टेलीफोन नंबर लिख करके उसमें मैंने कैलेंडर बनवाया। उस कैलेंडर को सभी लोगों के यहाँ भिजवा दिया, उस पर टेलीफोन नंबर सबके डलवा दिए कि मान लो जैसे जिसके यहाँ क्रम होता है रामायण का, अगर उस दिन उसके यहाँ कोई व्यवधान आ जाता है तो वो जितने उसके क्रम के बाद में आने वाले जितने लोग हैं उनका नंबर देख ले, अगर कोई परिचित हो तो उसमें डेट बदल ले कि हमारी डेट में आप करा दो, हम आपकी डेट में करा देंगे, ऐसे भी कर सकता है। और नहीं होगा तो हम हमको टेलीफोन कर देगा तो मैं एडजस्टमेंट कर दूंगा कहीं ना कहीं। तो मैंने ऐसा क्रम बनाया कि 24 घंटे तीन सौ पैंसठ दिन 12 महीने 5 साल तक जब तक मैं विधायक रहूंगा तब तक हमारे यहाँ रामायण चलती रहेगी, अखंड रामायण। एक स्थान पर रोज हवन होता है, दूसरे स्थान पर हवन होने से पहले बैठ जाती है रामायण। और मैंने संकल्प लिया है कि जहाँ पर रामायण होगी वहाँ मैं 24 घंटे में पहुँचूंगा जरूर। तो उससे दो फायदा होते हैं कि जैसे मैं दिन में विधानसभा में रहा या और किसी कार्यालय में क्षेत्रीय कार्य से रहा तो रात में 12 बजे भी पहुंच जाऊंगा अगर कहीं, तो वहां पर रामायण जहां होती 10-20 लोग हमको गांव के बैठे मिल जाते हैं, तो गांव की कोई अहम समस्या होती है तो जानकारी में आ जाती है, उसका निराकरण करा देता हूं। दूसरा ये था, जैसे भी ठंडक चल रही थी, मैं पूरे ठंडी भर अपनी गाड़ी में सौ दो सौ कम्बल रखे रहता था। जहां पर रामायण होती तो वहां फोन कर देता था, भैया अपने गांव के गरीब आदमी जितने उनको बुला, बुला के रखो, तो दो तीन सौ कम्बल वहां हर जगह बांट देता था। पूरी ठंडी भर में मैंने दस हजार कम्बल अपनी जेब से खरीद करके बांटा, तो इससे पूरे गाँव को लाभ मिला। वैसे भी मैं गाँव में जब घूमता था रात को तो हमारी गाड़ी में सौ कम्बल रखा रहता था, तो गांव में कोई आदमी छप्पर के नीचे मिल गया हमको कि लेटा हुआ है और उसके पास ओढ़ने का संसाधन ठीक ठाक नहीं है, तो मैं उतर के कम्बल उसको ओढ़ा देता था और चला जाता था।
सड़क से कोई उनको दिखाई पड़ रहा है, कोई विकलांग ट्राई साइकिल से आ रहा है, उसको मैंने कमल उड़ा दिया। इस तरह से मैं काम दिन भर करता रहता हूँ। अभी जैसे गर्मियों में मैंने स्वयं फागिंग कराई पूरी अपनी विधानसभा में, मैंने अपने पास से मशीनें खरीदी फागिंग वाली सब, और मशीनें खरीद करके पूरे गांव-गांव मैंने कोलिया कोलिया एकदम पूरी विधानसभा में पूरे गर्मी में फागिंग कराई। बीस हज़ार रुपये अपनी जेब से खर्च करा तीन महीने तक लगातार, और स्वयं अपनी विधानसभा में पूरी फागिंग कराई। तो इस तरह से मैं कुछ करने के लिए सोच रहा हूँ कि भाई गांव में जो लोग रहते हैं उनको कैसे अच्छा किया जाए, उनको शहरों जैसी व्यवस्था उपलब्ध कराई जाए। जैसे मैंने अपनी विधानसभा में बीस हज़ार स्ट्रीट लाइटें लगवा दी गाँव में, एलईडी लाइटें, जिससे शहरों की तरह दिखाई पड़े। हमारी विधानसभा आपको जो शहरों में सुविधा मिलती है, हमारी विधानसभा में गांव के लोगों को सुविधा देने का मैं प्रयास कर रहा हूं, और उसमें मुझे सरकार से जितना सहयोग मिलता है तो ले रहा हूं, नहीं तो मैं स्वयं कोशिश करता हूं कि अपने संसाधन से भी मैं उस पर विचार करके काम कराने का प्रयास करता हूं। तमाम ऐसे काम हैं जो मैं जब से मैं विधायक बना हूं अपने निजी काम छूट गए। जैसे हमारे पास बिजनेस के तौर पर सरिया फैक्ट्री, फ्लोर मिल वगैरह जो हैं, तो मैं जब से विधायक बना हूं तब से एक दिन भी नहीं गया वहां पर। इसलिए नहीं गया कि मैं जब तक विधायक था तब तक मैं सरिया फैक्ट्री का मालिक था, फ्लोर मिल का मालिक था। लेकिन जब से मेरे सामने नाम के आगे विधायक लिखा जाने लगा तो मैंने सोचा आप जब तक विधायक लिखा रहेगा तब तक जिनकी वजह से विधायक लिखा मैं उनके लिए काम करूंगा। इसलिए मैं जब से विधायक बना हूं तब से आज तक एक दिन भी अपने निजी काम के लिए मैं नहीं टाइम दिया हूं, सिर्फ जनता के लिए। और जब तक हमारे विधानसभा के लोग जगते हैं तब तक विधानसभा में रहता हूं, जब सो जाते हैं तो चला आता हूं वहां से। ये हमारा रोज का क्रम है। मतलब चौबीस घंटे में मैं विधानसभा में पहुंचूंगा जरूर, दो तीन गाँव को दौड़ा करूंगा, लोगों की बात सुनूंगा, काम करूंगा। तमाम विधायक मैं देखता हूं वो फोन मिलाओ तो आप उठता नहीं। हमारा टेलीफोन कोई भी आदमी गांव का मैं बांटता रहता हूं नंबर कि कोई भी आवश्यकता हो टेलीफोन पे मुझसे बात करो। एक भी बार आदमी टेलीफोन मिलाता है तो या तो हमारा दो घंटे में फोन उठ जाएगा या तो पाँच मिनट बाद हमारा लौट के फोन उसके पास पहुंच जाएगा। कभी ऐसा नहीं होता कि फोन ना उठे। ये रिकॉर्ड है हमारा कि आज तक जब से मैं विधायक हुआ हूं कोई भी क्षेत्र का आदमी नहीं कह सकता कि हमारा फोन नहीं उठा। जब भी फोन मिलाता है उठता जरूर है। तमाम ऐसी चीज़ें हैं जैसे लोग आप देखते होंगे कि गांव में लोग अगर विधायक लोग जाते हैं तो सोचते हैं कि लोगों से ज़्यादा लोगों से ना मिला जाए, लेकिन हम ऐसा नहीं करते। एक और आदत हमारी है, जैसे विधायक जब पहुंचता है गांव या कोई नेता पहुंचता है तो ज़्यादा अच्छे कुर्ता पैजामा पहनने वाले जो नेता लोग होते हैं उसको गाड़ी के पास पहुंच करके घेर लेते हैं और सीधे लाके उसको मंच पर बैठा देते हैं। वो गरीब लोगों से नहीं मिल पाता। लेकिन मेरी आदत है मैं उन, उनकी तरफ मुखातिब भी नहीं होता। जो ज़्यादा बड़े नेता होते जैसे गाड़ी के पास पहुँचते हैं उनकी तरफ नहीं देखता, मैं सीधे पीछे बैठे हुए जो गरीब लोग होते हैं उनसे अभिवादन करते हुए आता हूँ। इसलिए कि वो जो पीछे बैठे हुए लोग वो हमारे घर तक नहीं पहुँच सकते। जो बड़े लोग बड़े कुर्ता पैजामा वाले हैं उनकी जरूरत होगी तो हमारे घर में घुस के काम ले लेंगे, लेकिन जो पीछे बैठा हुआ आदमी जो हमारे घर तक नहीं पहुंच पाता, अगर मैं स्वयं उसके पास पहुंच जाऊंगा, उसकी बात पूछ लूंगा, भैया तुम्हें कोई तकलीफ हो तो बताओ, और उसे कोई पीड़ा हो हमसे कह देगा, उसका काम कर दूंगा तो उसका वोट देना सार्थक हो जाएगी, चलो आज विधायक जी मेरे पास पहुंच गए खुद ही और मैं कह दिया अपनी बात। तो तमाम ऐसे काम है जिनको मैं स्वयं करता रहता हूँ। मेरा मानना है जैसे हमारे घर में कोई ऐसी घटना हो जाए, और उसी टाइम पे, सेम टाइम पे हमारे किसी शुभचिंतक जो हमारा समर्थक रहा हो, उसके यहाँ कोई घटना हो जाए तो हमको अपने घर नहीं जाना चाहिए, पहले उसके घर जाना चाहिए जो हमारा समर्थक था। इसलिए कि मैं 45 साल अपने घर की सेवा कर चुका हूँ, अब विधायक बना हूँ जिनकी वजह से मैं उनका भी उतना जिम्मेदार हूँ जितना अपने परिवार के लिए। तो जब तक मैं विधायक रहूँगा तब तक मेरी जिम्मेदारी परिवार भी है, लेकिन उसके साथ साथ वो भी लोग हैं जिन्होंने वोट दे करके मुझे विधायक बनाया है। तो मेरा धर्म कहता है कि मैं पहले अपने घर ना जा करके पहले उनके यहाँ जाऊँ जिनकी वजह से मैं विधायक हूँ। इसी तरह मैं काम करता रहता हूँ, बाकी जैसी इच्छा ऊपर वाले की होगी वो करता रहूँगा। और मैं साल में तेरह वर्ष से दो तीन आयोजन कराता हूँ। जैसे अपने क्षेत्र में मैं रामचरित मानस सम्मेलन का आयोजन कराता हूँ, उससे रहता है कि हिंदू जुड़े रहते हैं। जितने मुस्लिम गांव हैं वहाँ सब मिलाद कराता हूँ, उस मिलाद में भी जाता हूँ और खुद प्रेरित करके चिन्हित करता हूँ गाँव जिनके यहाँ मिलाद कराओ मैं आ रहा हूँ, तो वहाँ मिलाद में बैठता हूँ, जाके मिलाद भी सुनता हूँ उनकी। रामायण कराता हूँ, रामायण में जाता हूँ तो आधा घंटा रामायण स्वयं पढ़ता हूँ और उसके बाद जो है लोगों की समस्या सुनता हूँ, चलाता हूँ। मतलब हमारे आज पैंतीसवीं रामायण हमारे यहाँ शुरू हुई है। मैं पहली जनवरी शुरू कराया 2018 से। पैंतीसवीं रामायण में मैं तैंतीस रामायण में उपस्थित था। दो दिन खाली मैं तिरुपति बालाजी दर्शन करने जाने की वजह से दो दिन खाली रामायण में नहीं पहुंच पाया। अब आप सोचिए तीन सौ पैंसठ दिन में अगर मैं 300 दिन भी अगर उपस्थित हो गया विधानसभा में अपनी, तो मेरे ख्याल से उत्तर प्रदेश का कोई विधायक 300 दिन अपनी विधानसभा में भ्रमण नहीं कर सकता। तो मेरा लक्ष्य है कि गांव अच्छा हो, शहर की तरह बने। इसी कामना के साथ मैं सरकार को भी सुझाव दूंगा और आप लोगों के माध्यम से मैं कहना चाहता हूं कि जो अच्छा हो वो करें अपना, जिससे गांव के लोग भी समृद्ध और मजबूत हों। धन्यवाद।
विधानसभा में आवाज़ उठाई है और आने वाले समय में भी ये गांव और देहात क्षेत्र के लिए विधानसभा में आवाज़ उठाते रहेंगे। इनके कहने से अगर गांव का विकास हो जाता है तो कहीं ना कहीं गांव तरक्की के रास्ते पर पहुंचते रहेंगे। अजय प्रताप सिंह, ABPS NEWS, लखनऊ।